Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sachin Education Hub. दोस्तों, आज हम ये बात करेंगे कि Difficult subjects को कैसे पढ़ा जाए। हम में से किसी ना किसी स्टूडेंट को Difficult subjects को पढ़ने की मुश्किल रहती है। किसी को मैथ करने में प्रॉब्लम आती है, किसी को साइंस अच्छा नहीं लगता, या फिर कोई लैंग्वेज सब्जेक्ट्स में पुअर है। दोस्तों, इन सब चीज़ों को करने के लिए, Difficult subjects को पढ़ने के लिए हमें कुछ स्ट्रेटजीज़ या टिप्स की ज़रूरत होती है। उन स्ट्रेटजीज़ या टिप्स के बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों, उन स्ट्रेटजीज़ या टिप्स को करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल बटन दिया है उसे भी क्लिक कर लें। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ दैट इज़ स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन। दोस्तों, इतना आपको भी पता है कि अगर किसी काम को करना है सबसे पहले आपके अंदर एक विल पावर होनी चाहिए, एक स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन होनी चाहिए कि हाँ, ये मैंने करना है, अभी के अभी करना है, मैं कर लूँगा। आप क्या करते हो, आप में बहुत ज़्यादा आलस है, आप कहते हो कि कर लेंगे फिर क्या है, और वो कर लेंगे आपका कभी आता ही नहीं है। आपको भी पता है कि टुमारो नेवर कम्स, बस यही बात आपको समझ नहीं है। और क्या करना है कि अगर आपको कोई भी काम करना है या फिर आपने अगर Difficult subjects पढ़ने हैं तो सबसे पहले अपने अंदर एक विल पावर बनाओ, वो भी एक स्ट्रॉन्ग विल पावर कि मैं आज और अभी से इस चीज़ को करना स्टार्ट करता हूँ, तभी मैं कर पाऊँगा कुछ। ठीक है, ये था पहला। अब आते हैं second, that is make mind maps. दोस्तों, जब भी आप पढ़ते हो आपको यही कोशिश रहती है कि आप बस जल्दी से कंसेप्ट समझ जाओ और आपको ज़्यादा ना पढ़ना पड़े। ऐसा क्यों करते हो? क्योंकि आपको उस Difficult subjects में इतना इंटरेस्ट नहीं होता और बिना इंटरेस्ट के आप जल्दी से ज़्यादा देर पढ़ भी नहीं सकते। इसलिए दोस्तों, आपको करना क्या है, बस माइंड मैप्स बनाओ। सब्जेक्ट जो आपका चैप्टर है उसके माइंड मैप बनाओ। और माइंड मैप्स क्या होते हैं कि चैप्टर को आप आ, जो माइंड मैप होते हैं वो आपको चैप्टर का प्रिस्क्राइब कर देते हैं कि हाँ, शॉर्ट वे में बता देते हैं कि इस चैप्टर में था क्या, और वो शॉर्ट वे आपको बहुत पसंद आता है। क्यों? क्योंकि उस, उसे ऐसे वे में लिखा जाता है कि पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन कर दिया जाता है इन शॉर्ट वे, और आपको वो ईजी लगता है और कम समय लगता है, इसलिए आपका इंटरेस्ट उसमें लगना शुरू हो जाता है। सो, इतना ज़्यादा पढ़ने के बजाय अगर आप माइंड मैप से पढ़ लोगे Difficult subjects को तो आप समझ भी जाओगे और उसमें इंटरेस्ट भी पैदा कर लोगे। ठीक है दोस्तों, ये था सेकेंड। अब आते हैं थर्ड पे। थर्ड है that is take a help. दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपको खुद Difficult subjects पढ़ने में मुश्किल आ रही है, आप अपने किसी टीचर या गाइड की मदद ले सकते हो, आप अपने फ्रेंड्स की भी मदद ले सकते हो कि मेरी मदद कर दो। और फ्रेंड्स से मदद लेना it's a best idea, it's a great idea, क्योंकि आपको भी पता है कि फ्रेंड्स आपके इस वे में आपको समझ लेते हैं कि अगर आप उससे कुछ पूछो भी ना तो आपको उसी वे में जवाब मिल जाता है कि जिसमें वे में आप चाहते हो। सिमिलरली अगर आप उससे Difficult subject समझोगे, अगर उसे आता है वो आपको उसी वे में समझा देगा कि जिस वे में आप उससे समझना चाहते हो और आपको समझ भी जल्दी आ जाएगा। इसके अलावा अपने टीचर्स और गाइड्स की भी मदद आप ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये था थर्ड। अब आते हैं फोर्थ पे, that is try different ways. दोस्तों अगर आपको कई बार लगता है कि एक बुक्स में हमें समझ नहीं आ रहा, एक बुक से हम बोर हो गए हैं, आप डिफरेंट वेज को अपनाओ, क्योंकि एक बुक से आप जब बोर हो जाते हो आपका इंटरेस्ट भी ख़त्म हो जाता है, उससे आपको पढ़ने में मन भी नहीं लगता। सो, आप डिफरेंट वेज को यूज़ करके अपने इंटरेस्ट से जिससे भी पढ़, मतलब आप डिफरेंट वे से यूज़ करो, डिफरेंट वेज जैसे कि इंटरनेट से पढ़ लिया, कोई डिफरेंट बुक से पढ़ लिया, या कोई ऑनलाइन ऐसे क्विज़ खेल कर या प्रैक्टिस सेशंस लेकर आपने अपने सब्जेक्ट्स को समझ लिया, ये भी एक डिफरेंट वे से आप Difficult subject को समझ और पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये इजी वे है और आप आसानी से कर भी सकते हो। ये था फोर्थ। अब दोस्तों last is do all these difficult subject in regular interval. मतलब अगर आप किसी Difficult subject को कर रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि एक दिन करके छोड़ दो, उसे रेगुलर इंटरवल पर करो। अगर करोगे तब ही आप उसे समझ पाओगे और उसमें इंटरेस्ट पैदा कर पाओगे। रेगुलर इंटरवल पर क्या होगा, अगर वो चीज़ आप बार बार रेगुलर इंटरवल पर करोगे तो आपको याद हो जाएगी। सो, इसलिए दोस्तों रेगुलर इंटरवल मतलब एक दो दिन कर लिए, एक दो दिन तक भी अगर छोड़ के कर लिया, यानी एक दिन मैंने मंडे को कर लिया, दो दिन छोड़ के थर्सडे को कर लिया तो भी ठीक है। लेकिन अगर मैं कहूँ मंडे को अगले मंडे को करूँगा, ये चीज़ गलत है, आपको वो भूल जाएगा। जितनी मुश्किल से आपने वो चीज़ की थी वो फिर से आपको दोबारा करनी पड़ेगी और उसमें ज़्यादा टाइम भी लगेगा और आपका ज़्यादा दिमाग भी यूज़ होगा। सो इसलिए इंटरेस्ट बढ़ाना है तो रेगुलर इंटरवल पे लगे रहो, लगे रहोगे तो Difficult subject भी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, so these all are the five points जो आपको हेल्प कर सकते हैं Difficult subject को आसानी से करने के लिए, और आप आसानी से इसे अपनाकर Difficult subjects को भी कर सकते हो। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और अगर कोई प्रॉब्लम है या कुछ पूछना हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you very much.